नमस्कार मित्रों, कभी-कभी सोचने पर हम मजबूर हो जाते हैं कि राजनीति भी गजब की चीज है। आज वर्तमान समय में इंडिया वर्सेस भारत के नाम की चर्चा पर विवाद छिड़ चुका है। ऐसा भी कहा जाने लगा है कि इंडिया अलायंस इस नाम का एक महागठबंधन का प्रारूप भी तैयार हुआ है और ऐसा कहा जाने लगा है कि भारतीय जनता पार्टी को वास्तविक डर समा गया है। बीजेपी डर चुकी है, भारत की वर्तमान सरकार डर चुकी है, सत्ता इनके हाथ से निकलने वाला है। ऐसे भी कयास लगाए, लगाए जाने लगे हैं कि मिलीजुली सरकार का बनना तय है या फिर इंडिया अलायंस की सरकार का बनना तय है। बीजेपी और एनडीए की सरकार का ही आखिरी फेज में यह सरकार चल रही है। मित्रों, पहले के वीडियो में हमने बताया था कि मुख्यतः मैं तीन पॉइंट विशेष पर मैं आपकी कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की आवश्यकता को फील करता हूं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको संतुष्ट कर सकूं। 17 जनवरी 2023 को शनिदेव अपने कुंभ राशि में विराजमान हो गए हैं 29 मार्च 2025 तक। पहले के वीडियो में हमने बताया था कि शनिदेव इस समय पावरफुल स्टेटस में है। न्याय विधान का निर्माण करने की जिम्मेदारी शनिदेव के पास है। भारत सरकार 29 मार्च 25 तक कई स्तर के नए कानून का निर्माण भी करेगी और उसे लागू भी कर सकेगी। यह वक्त की बात है, इंतजार करने की आवश्यकता है। जहां तक इंडिया का नाम बदलने की बात है तो यह विषय क्षेत्र भारत सरकार की है, परंतु इसका इंप्लीमेंट, इसका जो आउटपुट है, इसका तात्पर्य यह नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी डरी हुई है और उसके हाथों सत्ता फिसलने वाली है। मुख्यतः मैं तीन बिंदु क्रम में आपको समझाने की चेष्टा करूंगा। मित्रों, जिस मुहूर्त समय में 23 जून 2023 को इंडिया अलायंस इस गठबंधन का पहला बैठक, पहली बैठक पटना में हुआ दिन के 11 बजे। बेसिकली यह प्रथम बैठक बहुत कुछ बताने के लिए मजबूर करती है। वैदिक एस्ट्रोलॉजी का जो आउटपुट है यह पूर्वाभास की व्यवस्था को, एक आकलन करने की पद्धति को बड़े शानदार तरीके से प्रस्तुत करती है। सूर्य से संबंधित सिंह लग्न का मुहूर्त था और चंद्रमा का नक्षत्र केतु का था। केतु मतलब ध्वज पताका। किसी विद्वान विशेष ने इस मुहूर्त समय, इस कालखंड का चयन किया, अर्थात हमें ऐसा आभासित होता है कि किसी विशिष्ट विद्वान विशेष ने इस कालखंड का चयन किया। दिन के 11 बजे 23 जून 2023 उस पटना का स्थान विशेष सिंह लग्न की कुंडली निकलती है और केतु की महादशा में यह इसका प्रथम चरण की प्रक्रिया शुरू होती है इंडिया अलायंस की। परंतु मेरे नजर में जो हमने उस पर गौर फरमाया, तो जब चुनावी समय आएगा, केतु की महादशा मंगल की अंतर्दशा काल में इंडिया अलायंस चल पड़ेगी और मंगल नीच की राशि में है, शुक्र के साथ कंजक्शन मोड में है, शुक्र मंगल दोष का निर्माण है और विष योग का भी निर्माण है। तीसरा गुरु चांडाल योग का भी निर्माण है और मंगल नीच की राशि में व्यय हानि भाव में बैठा हुआ है। यद्यपि यह बात ठीक है कि सिंह लग्न के उस मुहूर्त काल में लग्नेश्वर एकादश लाभ के भाव में प्रॉफिटेबल मोड को अप्लाई करता है, परंतु तीन प्रकार के दुर्योग वाले, दूषित करने वाले योग बने हुए हैं। और जब केतु की महादशा मंगल की अंतर्दशा काल में इंडिया अलायंस चुनावी व्यवस्था में सहभागी बनेगी, भागीदार बनेगी, तो मंगल तो ध्वस्त हो चुका रहेगा। मंगल 23 अप्रैल 2024 से 31 मई तक तो अति पीड़ाकारी पोजीशन में रहेगा, उसके पहले भी मंगल पीड़ित रहेगा। मंगल नीच की राशि में है और मैं बार-बार इसे रिपीट करता हूं कि 26 दलों को एकजुट होना तो मंगल की बात होती है। मंगल मैन पावर को इंडिकेट करता है, मंगल कमांडर है, लीडरशिप क्वालिटी है। तो मंगल का नेगेटिव इंपैक्ट यहां आना लाजमी है। अर्थात यह तो वक्त बताएगा कि इंडिया अलायंस का आउटपुट, उसका परिणाम किस प्रकार का मिलना है इलेक्शन 2024 के चुनाव में। दूसरी बात, ठीक है, 4 सितंबर 2023 के बाद बृहस्पति देव वक्री हो गए हैं और बीजेपी की जनपत्रिका में जो दशा चल रही है, मैं बारंबार इस बात को रिपीट करता हूं कि चंद्रमा की महादशा शनि की अंतर्दशा काल अर्थात 17 फरवरी 2024 तक समय अनुकूल बीजेपी के लिए नहीं है। भारत की सत्ता भारतीय जनता पार्टी के हाथों में है और देश की कुंडली के तहत भी दो महिला ग्रहों का अर्थात चंद्रमा और शुक्र की दशा काल में हमारा देश चल पड़ा है। इसका भी एक नेगेटिव इंपैक्ट है, अर्थात चंद्रमा और शुक्र महिला प्लैनेट हैं। दो बातों से अलर्ट रहने की आवश्यकता है। किसी विशिष्ट महिला से समस्या आ सकती है भारतीय जनता पार्टी को। दूसरे क्राइटेरिया का ऐसा एप्लीकेशन मोड अप्लाई हो रहा है <clears throat> कि किसी करेंसी मामले को लेकर एक विवाद है, स्कैंडल में, स्कैंडल का सामना करने की नौबत में आ सकती है भारतीय जनता पार्टी। इसकी संभावना की इंडिकेशन की प्राप्ति हो रही है। 17 फरवरी 2024 तक सतर्क रहने की आवश्यकता है भारतीय जनता पार्टी को। मित्रों, इंडिया का नाम भारत कर दिया जाए यह चर्चा का विषय है और इस बृहत्तर स्तर की चर्चा में एक नकारात्मक परिणाम का आता हुआ मैं देख रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी की सत्ता जाने वाली है। ऐसा नहीं है मित्रों, यह तो वक्त बताएगा 2024 के चुनाव में क्या होना है, यह तो वक्त बताएगा। अर्थात भारतीय जनता पार्टी की जो चंद्रमा और शनि की दशा काल चल रही है और 4 सितंबर 2023 के पश्चात बृहस्पति देव वक्र स्थिति में आ गए हैं, तो समस्या तो है ही। अर्थात भारतीय जनता पार्टी के अंतरकलह में, अर्थात पार्टी के अंदर अंतर्विरोध का सामना करना पड़ सकता है। कुछ समस्या ऐसी हो सकती है जिसे उसका निपटारा करने की आवश्यकता को भारतीय जनता पार्टी के जो विशिष्ट जन हैं, लोग हैं, नेतागण हैं, उनको फील कराए, महसूस कराए। परंतु इसका तात्पर्य यह नहीं है, जिस मुहूर्त काल में इंडिया अलायंस का गठन हुआ है, पहली बैठक हुई है और देश की कुंडली के सापेक्ष चंद्रमा और शुक्र की दशा काल का आना और भारतीय जनता पार्टी की कुंडली के तहत चंद्रमा और शनि की दशा काल का आना, समस्या का प्रारूप का जो कालखंड 17 फरवरी 2024 तक ही भारतीय जनता पार्टी को अलर्ट कराने के लिए मशगूल करती है, मजबूर करती है। मित्रों, यह तो वक्त बताएगा कि आगे क्या होना है। हंग पार्लियामेंट जैसा एक विरोधाभास स्थिति का समागम योग बनेगा या मिलीजुली सरकार बनेगी या फिर इंडिया अलायंस सत्ता पर काबिज होती हुई नजर आएगी या फिर पुनः पुनः तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी सत्ता पर आती हुई दिखाई देगी। और ये तो वक्त पर छोड़ना श्रेयस्कर है। परंतु मित्रों, भारतीय जनता पार्टी का जो समस्या काल 17 फरवरी 2024 तक है, 17 फरवरी 2024 से 31 मई के 2024 के उस अंतराल कालखंड में बीजेपी अपना परचम लहराएगी। वक्त के इंतजार करने की आवश्यकता है। मित्रों, एक छोटी सी व्याख्यान के तहत मैं ज्योतिष आचार्य प्रमिल चतुर्वेदी, नमस्कार।